सैकड़ों की संख्या में राँची के युवाओं ने शंकर दुबे के नेतृत्व में बीजेपी का दामन थामा। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने इन्हें पार्टी की सदस्यता दिलाई। इस मौके पर बाबूलाल मरांडी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में लगातार विकास के कार्य हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री के कार्यकाल में लोगों को स्वास्थ्य सुविधाओं के साथ अन्य योजनाओं का भी लाभ मिल रहा है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री के कार्यकाल में श्री राम मंदिर बना और निरंतर इस तरह का काम होता रहेगा। उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी में शामिल होने से पार्टी सशक्त और मजबूत होगी।
शंकर दुबे जी और उनके सभी सहयोगी साथियों को हमारी ओर से बधाई है, शुभकामना है। और स्वाभाविक रूप से जिनके साथ इतनी बड़ी तादाद में नौजवानों की टोली है और उनके पार्टी में योगदान से पार्टी और मजबूत होगी, सशक्त होगा और मिशन 2024 फिर से मोदी सरकार ये पूरा होगा।
नहीं, कभी कोई राजनीतिक इतिहास नहीं, कभी कोई राजनीति में दिलचस्पी नहीं थी। मरांडी जी के सिद्धांतों से, उनके आदर्शों से प्रेरित होकर हम भाजपा ज्वाइन कर रहे हैं और किए। और मोदी जी जिस तरह देश में काम कर रहे हैं उनसे हम लोग काफ़ी प्रभावित हैं और हमको लगता है कि भाजपा के सिवाय इस देश का विकास, इस राज्य का विकास कोई नहीं।
रामगढ़ जिले के सीसीएल झारखंड उत्खनन परियोजना में All India Coal Worker Federation के आह्वान पर सीटू के बैनर तले माइनिंग डेवलपर ऑपरेट और रेवेन्यू सोर्सिंग के खिलाफ कॉमरेड मोहम्मद रफीक की अध्यक्षता में मजदूर विरोधी नीति का विरोध किया गया। विरोध करने वालों में सुरेश सिंह, विजय रजवार, कैलाश महतो, सुशील कुमार शामिल थे।
All India coal worker federation के आह्वान पर NCO C2 के द्वारा झारखंड परियोजना में जो आज आंदोलन पूरे hazaribagh CCL क्षेत्र में जो आंदोलन हो रहा है पूरे देश के पैमाने पर, इस पर जो है सरकार की जो नीति है वो मजदूर विरोधी नीति ला रही है। और MDO का फुल फॉर्म है माइनिंग डेवलपर एंड ऑपरेट, ये निजीकरण का मार्ग MDO है। दूसरी बात है रेवेन्यू शेयरिंग। MDO जो है प्राइवेट कंपनी को सरकार देगी, उस पर जो है रेवेन्यू शेयरिंग करके देगी। रेवेन्यू शेयरिंग में क्या है कि जमीन को जो है कोल इंडिया लेवेगा, जमीन लेने के बाद वो पूरे फॉरेस्ट क्लियरेंस करावेंगे, प्लानिंग बनवाएंगे और सारा चीज़ कर धर के एमडीओ के हाथ सौंपेंगे, क्योंकि 11 साल 12 साल 25 साल के लिए वो ले लेंगे। उससे क्या है कि आज जो राष्ट्रीयकरण 1973 में जो हुआ है उसको भी केंद्र सरकार, जो मोदी सरकार आने के बाद इस पर भी संशोधन कर दिया गया। राष्ट्रीय कोयला राष्ट्रीयकरण एक्ट जो है 1973 3A के तहत संशोधन किया गया है, जिसमें पूंजीपति वर्ग जो है इस पर ज़्यादा फायदेमंद रहेंगे और मजदूर वर्ग ये घाटे पर चले जाएंगे, मजदूर वर्ग कहीं का नहीं रह जाएंगे। जो आज इस केंद्र सरकार जो आज सत्ता पर है, उन मोदी को आने के बाद आज जो इस देश के अंदर चमकता भारत और तड़पता भारत का निर्माण जो किया, चमक कौन रहे हैं? आज बड़े बड़े पूंजीपति वर्ग चमक रहे हैं और आज जो मेहनत का सवाम है, मजदूर वर्ग है, वो आज तड़प रहे हैं।
बोकारो के चंदनकियारी में लोगों ने मिड डे मील की कालाबाजारी करने वालों के खिलाफ एक्शन लिया है। मिड डे मील के चावल की कालाबाजारी करते हुए दो पिकअप वाहन को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया, जिसमें आज डोर स्टेप डिलीवरी वाहन अभिकर्ता पर प्राथमिकी दर्ज करा ली गई है। आपको बता दें कि मध्याह्न भोजन के लिए चावल कुसुमकियारी पंचायत के विभिन्न स्कूलों में भेजा जाना था, लेकिन इसे कहीं खपाने की कोशिश हो रही थी, जिसे ग्रामीणों ने पकड़ लिया। पूरे मामले में नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने सरकार पर निशाना साधते हुए कई आरोप लगाए हैं।
अभी चंदनकियारी थाना में है और दो पिकअप वैन जो है कल जब्त हुई थी और थाना प्रभारी द्वारा जो है लाया गया है जब्त करके। हम लोगों ने अभी संपर्क किया था बीडीओ साहब से और संबंधित विभाग मिड डे मील के जो हैं आपका बीओ साहब और बीपीओ साहब से हम लोग संपर्क करने की कोशिश किए, सब कोई का टाल मटोल सा जवाब आ रहा है। मैं ये कहना चाह रहा हूँ आपके चैनल के माध्यम से कि कल 23 जनवरी नेताजी सुभाष चंद्र बोस जयंती के अवसर पर जब गोडाउन बंद था तो किसके आधार पर जो है गोडाउन खोला गया और जो ये जो चालान जो है, ये चालान जो हम लोगों को मिला है, ये चालान में तो साफ तौर पर है कि कुसुमकियारी के पंचायत के विभिन्न स्कूलों पर मिड डे मील के लिए ले जाया जा रहा था। हम लोगों ने डीएससी साहब से भी, बोकारो डीएससी साहब से भी हम लोगों ने संपर्क करने का कोशिश किया, लेकिन फ़ोन रिसीव नहीं हुआ। हम लोगों ने अभी सर्वसम्मति से निर्णय लिया है कि 24 घंटा के भीतर में ये जो कालाबाजारी हो रही है, अगर इस पर यदि कार्रवाई नहीं हुई तो नेक्स्ट हम लोग सोमवार को यानी 29 तारीख को हम लोग चंदनकियारी प्रखंड का हम लोग घेराव करेंगे।
चावल जो हम लोग ने उठाया है उसमें कार्रवाई हुई है जन वितरण दुकानदार के, और उसमें कुछ लोगों को हटाया भी गया है। लेकिन अब वो वहाँ से तो हटा है, तो अब एमडीएम पे लोगों की नज़र पड़ गई है।
मिड डे मील का आज पता चला है, शाम के समय जाना था दक्षिण उत्तर की ओर चले गए लोग। वो जाना था बरमसिया के 11 स्कूल में, उस क्षेत्र के स्कूल में, बरमसिया ओपी क्षेत्र के, वो निकल करके चंदनकियारी के उत्तर की तरफ जाते हुए ग्रामीणों ने 2 ट्रक पकड़ा है। वो भी उसी समय में जब आज स्कूल बंद था, उसी समय में जब यह नियम है, हम लोगों ने पदाधिकारियों से बात की, उन लोगों ने कहा कि स्कूल our में ही चावल जो है उसका बदले जाने का निर्णय है, लेकिन स्कूल our बंद होने के बाद 5 बजे 3:30 बजे गोदाम से निकला है, 5:30 बजे के करीब वो पकड़ाया है, 5-7 किलोमीटर दूर दूसरे रूट में थाना ले जाया गया है। उसमें जो चालान है वो चालान ब्लैंक चालान भी है, ऐसा भी सूचना मिल रहा है, लेकिन ड्राइवरों को छोड़ दिया गया है। हमने पदाधिकारियों से, मुझे बाद में पता चली, मैंने पदाधिकारियों से कहा है और कहे कि भाई गरीबों के अन्न से आपका पेट नहीं भरा, अब बच्चों के निवाले पर भी डाका डालने की आपको नजर पड़ गई है। ये सरकार जो भ्रष्टाचार के आकंठ सागर में डूबी हुई है, ये जल थल आकाश सबको खा जाएगी और बच्चों के, झारखंड के बच्चों के नौनिहालों के अनाज को भी खाने के लिए जा रही है। और इसमें जो एमओ की भूमिका में वीडियो है उसकी भूमिका भी जांच।
निरसा रामकराली काली मंदिर के पास गणतंत्र दिवस को लेकर कई तरह के कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। राष्ट्रीय जन चेतना मंच द्वारा 39वें विराट सांस्कृतिक और अभिवाहक सम्मान समारोह का आयोजन किया गया।
बाबा भीमराव इनकलाब जिंदाबाद।
कार्यक्रम के संबंध में प्रेस वार्ता का आयोजन हुआ। कार्यक्रम के विषय में जानकारी देते हुए राज्य झारखंड प्रदेश महामंत्री ताराप्तो धीवर ने कहा कि इस कार्यक्रम के माध्यम से मंच लोगों को उनके संवैधानिक अधिकारों के प्रति जागरूक करने का काम करेगा।
हमारे भारत के अमर शहीदों को हम नहीं भूलेंगे।
इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में पूर्व सांसद चंद्रशेखर दुबे, विधायक मथुरा प्रसाद महतो और पूर्व मंत्री झारखंड सरकार के जलेश्वर महतो भी मौजूद रहेंगे।
बाबा भीमराव अम्बेडकर जी को नहीं भूलेंगे, जिसने हमें गणतंत्र अधिकार दिया। बाबा भीमराव इनकलाब जिंदाबाद। हमारे भारत के अमर शहीदों को हम नहीं भूलेंगे। राष्ट्रीय चेतना और जन चेतना मंच का मैंने गठन किया है, जो लोकतंत्र पहचाने, जो लोकतंत्र में हमारे बाबा भीमराव अंबेडकर जी ने क्या अधिकार दिया है, इस अधिकार को जानो, इस अधिकार को मानो और इस अधिकार को मानने के बाद आगे बढ़ो। इशारा है, खेत में काम करो, नदी में काम करो, नहर में काम करो, पढ़ो लिखो और राजनीति में भागीदारी लेके राज सत्ता की ओर आगे बढ़ो। जो लोग शोषण, दोहन, उत्पीड़न करके तुम्हें पीछे ढकल रहा है, तुम उसको खींच के उस गति से उतारो। वोट के जरिए गणतंत्र अधिकार जो दिए बाबा भीमराव अंबेडकर जी ने, जो मतलब संविधान के जरिए आपका संघर्ष करो और अपना राज हासिल करो। यही हमारा जनता के पास आह्वान है, अनुरोध है और करने का हमने सब।
झरिया के जलगोड़ा में भाजपा नेता गणेश साव के घर पर हमला प्रकरण में भाजपा प्रदेश कार्य समिति के सदस्य रागनी सिंह परिवार के लोगों का सुध लेने पहुंची। रागनी सिंह ने कहा कि 4 वर्षों से झरिया में अपराध का ग्राफ बढ़ा है, इसके लिए जिला प्रशासन ही जिम्मेदार है। 20 दिसंबर को भाजपा कार्यकर्ता के घर पर बरारी के असामाजिक तत्वों ने हमला कर उनकी पत्नी रूबी देवी, मां चमेली देवी सहित बहन रिंकी और पूजा की पिटाई कर दी और उनके घर के छत में तोड़फोड़ भी की। उन्होंने कहा कि एसएसपी से मिलकर झरिया की स्थिति से उन्हें अवगत कराएगी। प्रशासन सत्ता के दबाव में काम करना बंद करे, नहीं तो भाजपा कार्यकर्ता चुप नहीं बैठेंगे। प्रशासन की लापरवाही के कारण ही गणेश के परिवार के लोग दहशत में हैं।
मामला यही बात है कि मैंने एक महीना पहले हमारा घर में पूरा दंगा फौजदारी हुआ है, आकर के सब पूरा दंगा किया है, पूरा बाल बच्चा के हम लोग का लेडीज़ को भी मारा है, जेंट्स को भी मारा है, बच्चा को भी मारा है, घर में तोड़ फोड़ किया है। प्रशासन अभी तक ले कुछ नहीं सुनाई किया है। हैं? सब बड़ारी का, सराफतपुर का, गुइया मोहल्ला का सब था, बगडेगी का था लड़का लोग, चोर बदमाश सब। प्रशासन जाते हैं तो हम ही लोग के डांट के बोल देता है कि तुम लोग दूसरा धंधा है तुम लोग का, कोयला वाला काम है तो ये काम है। हम लोग घर में रहते हैं तो हम लोग कोयला का काम करते हैं। इसीलिए हम लोग का मैडम को बुलाए हैं, रागनी सिंह को, वही प्रशासन को हम बुला करके यही सब बात बोल रहे हैं कि हम लोग को कुछ रक्षा किया जाए। अगला जो है कि हमारा लड़का के भी धमकी दे रहा है कि 2 लाख रुपया मतलब हमको दो, और नहीं तो फिर हम मारपीट करेंगे यहाँ वहाँ।
देखिए, आज पहुँचे हैं। सबसे पहले तो बहुत दुखद घटना इनके साथ घटी है, क्योंकि 20 दिन पहले आप लोगों को भी सूचना होगा कि चूँकि हम यहाँ थे नहीं, बाद में जानकारी मिली। और तो इस तरह से हालांकि आज ही नहीं, झरिया में तो हम 4 सालों से लगातार यही देख रहे हैं कि यहाँ का माहौल ख़राब किया जा रहा है और किसी के माध्यम से हो रहा है। और इसमें कहीं ना कहीं अगर श्रेय जाता है तो प्रशासन का, जो इस तरह से दिन दहाड़े, ये सुनकर भी शर्म लग रहा है कि प्रशासन के रहते हुए में किसी घर पे, किसी के भी घर पे कोई भी चढ़ कर किसी बेटी बहू बच्चा के प्रति इस तरह से हमला, जानलेवा हमला इसको कहा जाएगा, जो तलवार अपनाया गया है, जितना भी अवैध हथियार था, हर तरह के उसमें वीडियो में दिख रहा है, उसके बावजूद भी प्रशासन इस तरह से लापरवाही। तो हम आप लोग के माध्यम से बोलना चाहते हैं कि आज तो विशेष करके इसलिए आया कि ये जो हुआ अलग विषय हुआ, इस पे तो अभी तक संज्ञान भी प्रशासन नहीं लिया है, केस भी नहीं ढंग से लिया है। लेकिन अब दुर्भाग्य की बात है कि इनके पास कॉल आ रहा है कि अब हमको 2 लाख रंगदारी दिया जाए। तो ये प्रशासन को अब चेतना होगा कि अगर इनके साथ कुछ भी अगर अनहोनी होता है तो इसका सबसे ज़्यादा अगर लापरवाही कहेगा तो प्रशासन को, और सबसे ज़्यादा।